नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Shilpa Ki Rasoi Se में। आज हम बनाने वाले हैं व्रत वाले सॉफ्ट सॉफ्ट स्पंजी ढोकले। देखिए हमारे जो ढोकले हैं कितने सॉफ्ट और स्पंजी बने, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। यकीन मानो ये इतने टेस्टी लगते हैं कि आप बिना व्रत के भी इसे बनाना पसंद करेंगे। तो हमने यहाँ पे लिया है एक कप समा राइस, जिसे भगर या फिर मोरधन भी कहा जाता है। इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ कप साबूदाने का पाउडर। साबूदाने को मिक्सी में चला के दरदरा पीस लेंगे और इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम पानी डालेंगे और इसे अच्छे से हम धो लेंगे ताकि इसमें जो भी गंदगी है और कचरा है वो निकल जाए, ताकि इसमें जो भी गंदगी और कचरा है वो पानी के साथ बाहर निकल जाए। तो इस तरह से चम्मच से हिला के आप इसे धो सकते हैं, हाथ से रगड़ने की ज़रूरत नहीं है। और जो पानी है वो हम निकाल देंगे। सारा पानी हमें इसमें से निकाल देना है, एक बूंद भी इसके अंदर पानी नहीं रहना चाहिए। तो आप इसे ऐसे एक से दो बार धो सकते हैं। तो हमने सारा पानी इसमें से अलग कर दिया है। अब अब इसके अंदर, अब इसके अंदर हम डालेंगे एक कप दही। जितना हमने समा राइस लिया था उतना ही हम इसमें दही डालेंगे। दही को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हम आधी घंटे के लिए छोड़ देंगे। इसमें क्या होगा कि जो हमारा साबूदाना है वो फूल जाएगा और जो हमारी भगर है वो भी थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी। आधे घंटे बाद हम इसे मिक्सी में डाल के पीस लेंगे। पीसते वक्त हम पानी या कुछ भी नहीं डालेंगे क्योंकि ऑलरेडी हमने इसमें दही डाला है। इसमें डाल देंगे व्रत वाला नमक और इसे पीस के इसका इस तरह से बैटर बना लेंगे। पीस के इसके और इसे पीस के इस तरह से इसका बैटर बना लेंगे। एक बार में आपकी ट्रे में जितना आता है उतना ही आप बैटर लें, बाकी आप अलग कर दें। अब उसमें हम डालेंगे खाने वाला वन टीस्पून सोडा, हरा धनिया। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। सोडा आप उसी वक्त डालें जब आपका स्टीमर तैयार हो। जब आपका स्टीमर तैयार हो तो ये हमारा बैटर तैयार है। प्लेट को हमने ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है और हम हमारा बैटर इसके अंदर डाल देंगे।
स्टीमर में पानी हमारा अच्छे से बॉईल हो, स्टीमर में पानी बॉईल हो चुका है। अब हम इसके अंदर ढोकले की प्लेट को डाल देंगे और इसे ढक के करीब पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए पकने देंगे। आप बीच में इसे चाकू डाल के चेक कर सकते हैं कि ये हुआ है या नहीं, या फिर टूथपिक डाल के भी इसे चेक कर सकते हैं। अब इसमें तड़का लगाने के लिए तेल में डालेंगे थोड़ा सा जीरा, हरी मिर्च और कड़ी पत्ता। और अब इस तड़के को हम डाल देंगे ढोकले के ऊपर। जब ढोकला थोड़ा ठंडा हो जाए तब आप इसे कट कर लीजिए। अगर आपको खट्टा मीठा ढोकला चाहिए तो आप इसमें ढोकले के अंदर जब आप बनाएंगे तब चीनी भी डाल सकते हैं, या फिर तड़के में आप थोड़ा सा पानी और चीनी डाल के उस तड़के को आप इसके ऊपर डाल सकते हैं। जैसे हम हमारे बेसन वाले खमन बनाते हैं उसमें डालते हैं, ठीक वैसे ही आप इसमें भी कर सकते हैं। तो तैयार है हमारा एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट स्पंजी ढोकला, व्रत वाला ढोकला। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आपने एक बार बनाया ना तो जब आपका व्रत नहीं होगा तब भी आप इसे बनाएंगे, क्योंकि ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और देखा आपने झट से बन जाता है। तो दोस्तों, आपको मेरी आज की ये व्रत वाली रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो झट से अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर करिएगा, ताकि वो भी ये ढोकला ज़रूर बना के देखें। और ऐसी ऐसी अच्छी रेसिपीज़ के लिए अगर आपने अभी तक Shilpa Ki Rasoi Se को सब्सक्राइब नहीं किया है, फेसबुक पे फॉलो नहीं किया है तो झट से कर लीजिए। ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेके आती रहूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट व्रत वाली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।